दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल Mobileparschool में। दोस्तों मैं आप सबके लिए यहाँ पर लेकर आया हूँ प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाने की विधि, इसका रासायनिक समीकरण, रासायनिक सूत्र, अणुभार, अणुसूत्र तथा इसके उपयोग भी आपको बताऊंगा। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है, आप लोग वीडियो को छोड़कर कहीं भी जाइएगा मत। तो आइए फ्रेंड्स, बिना अपने टाइम को गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आपका है पहला रासायनिक नाम। तो देखिए इसका रासायनिक नाम क्या होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस का, इसका रासायनिक नाम होता है कैल्शियम सल्फेट। और यहीं पर आपसे अगर पूछ ले कि इसका सामान्य नाम क्या होता है, तो इसमें आप लिखेंगे प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है इसका सामान्य नाम तथा इसका रासायनिक नाम calcium sulphate C A S O four. यहाँ पर जो है देखिए अणुसूत्र अब इसका क्या होता है, मतलब प्लास्टर ऑफ पेरिस का अणुसूत्र होता है हमारा C A S O four calcium sulphate point one, one by two H two O. क्या होता है सी ए एस ओ फोर गुणे एक बट्टे दो H two O, H two O मतलब आपका होता है जल। अब उसके बाद यहीं पर देख लेते हैं इसी के साथ कि इसका अणुभार कितना होता है। अब ये जो है इसका अणुभार होता है एक सौ छत्तीस पॉइंट वन थ्री फोर, क्या है एक सौ छत्तीस दशमलव एक तीन चार, इतना होता है क्या इसका अणुभार। अब इतना आपने जान ही लिया। तो उसके बाद देखिए फ्रेंड्स इसकी निर्माण विधि क्या है। तो इसकी निर्माण विधि आइए देखते हैं। ये फ्रेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट है इसकी निर्माण विधि। अगर आप इसको नहीं लिखेंगे तो आपका देखिए पहले आप इसको अच्छे से समझ लीजिए निर्माण विधि। तो देखिए ये जो है C A S O four point two H two O. अब ये क्या है C A S O four point two H two O, ये है हमारा जिप्सम। क्या है gypsum. C A S O four point two H two O मतलब जिप्सम को आप तीन सौ तिहत्तर केल्विन पर अगर आप इसमें ऊष्मा प्रदान करेंगे, क्या करेंगे आप, ये C A S O four point two H two O जो कि है हमारा जिप्सम। अब इस पर अगर आप तीन सौ तिहत्तर केल्विन तथा ऊष्मा इसमें जाएगी तो ये हमारा बन जाएगा C A S O four point one upon two H two O. अब ये हमारा क्या हो गया फ्रेंड्स, प्लास्टर ऑफ पेरिस, यही हमारा हो गया। ये जो है C A S O four point एक बट्टे दो एच टू ओ, यहाँ पर देखिए एच टू ओ एक बट्टे दो एच टू ओ प्लस तीन बट्टे दो एच टू ओ। अब फिर से मैं आपको एक बात अच्छे से समझा देता हूँ। देखिए सी ए एस ओ फोर मत ये ऐसे मैं आपको समझा दूँ। देखिए अगर आप जिप्सम को तीन सौ तिहत्तर केल्विन तथा ऊष्मा प्रदान करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा कैल्शियम सल्फेट पॉइंट एक बटे दो एच टू ओ जो कि हमारा होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस प्लस तीन बटे दो H two H two O मतलब जल होता है। इसका आप सूत्र इसको आप जरूर से ये पढ़ लीजिएगा, मतलब इसको आप समझ लीजिएगा, क्योंकि अगर आपने इतना लिख दिया तो आपका आधा काम कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद देखिए इसका उपयोग पढ़ लेते हैं, उपयोग ये कहाँ कहाँ उपयोग होता है। तो इसका पहला जो उपयोग है टूटी हड्डियों को जोड़ने के लिए। जब देखिए हमारी हड्डियाँ टूट जाती हैं तो उस पर प्लास्टर चढ़ाया जाता है, तो उसी को कहते हैं ये देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो इसका उपयोग होता है टूटी हड्डियों को जोड़ने हेतु हम प्लास्टर ऑफ पेरिस का इस्तेमाल या फिर इसका हम उपयोग करते हैं, आप इतना लिख सकते हैं। तो उसके बाद देखिए अग्निरोधक पदार्थ के रूप में, इससे जो होता है वो आग भी बुझाई जाती है। तो इसको आप लिख सकते हैं, अग्निरोधक पदार्थों में इसका उपयोग किया जाता है। उसके बाद देखिए तीसरा है आपका उपयोग दीवारों को चिकना बनाने में। अब देखिए जब आपकी कोई दीवार है उस पर प्लास्टर चढ़ाया रहता है तो उससे आपकी दीवार क्या होती है, चिकनी हो जाती है। तो वही इसमें कह रहा है दीवारों को चिकना बनाने के लिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद देखिए मूर्तियाँ व खिलौने बनाने में, कोई भी सामान या फिर मूर्तियाँ या फिर खिलौना, इन सभी बना को बनाने के लिए आपका ये जो है प्लास्टर ऑफ पेरिस का इस्तेमाल या फिर इसका उपयोग किया जाता है। तो फ्रेंड देखिए आपको बता दिया मैंने यहाँ मतलब इसके जितने मेन मेन पॉइंट्स थे, रासायनिक नाम, अणुसूत्र, सामान्य नाम, अणुभार, निर्माण विधि तथा इसके उपयोग। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको डेली इस पर नई नई वीडियोस मिलती रहेंगी। तब तक आप अपने पढ़ाई पर बहुत ही विशेष रूप से ध्यान दीजिए।